हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम and welcome back to cook with NK. Ramzan special recipes में आज मैं आपके साथ chicken changezi की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। chicken changezi को बनाना बहुत ही आसान है और खाने में भी ये बहुत ही टेस्टी लगती है। तो वीडियो में एंड तक ज़रूर बने रहिएगा और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। chicken changezi बनाने के लिए सबसे पहले chicken को मैरिनेट करेंगे। यहाँ पे मैंने 500 ग्राम chicken हड्डियों के साथ लिया है और उसमें दो चम्मच अदरक लहसुन की पेस्ट, एक चम्मच नमक, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक से डेढ़ चम्मच धनिया पाउडर, दो चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, दो चम्मच तीखी वाली लाल मिर्च का पाउडर, चिकन मसाला या गरम मसाला और एक चम्मच कसूरी मेथी, आधे नींबू का रस, तीन बड़े चम्मच दही डालकर उसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो सारे मसाले chicken में अच्छी तरह से मिक्स हो चुके हैं। अभी हम उसे दो घंटे के लिए मैरिनेट करके रख देंगे। तब तक के लिए हम उसकी ग्रेवी तैयार करके रख देंगे। तो सबसे पहले एक पैन में तीन से चार बड़े चम्मच तेल डालकर उसे गरम कर लेंगे और उसमें दो से तीन जितनी मीडियम साइज़ की प्याज को स्लाइसिस में कट करके डाल देंगे। प्याज को अच्छी तरह से कैरेमलाइज कर लेंगे और उसके बाद उसमें छः से सात जितने काजू डाल देंगे और उसे भी उसी के साथ फ्राई कर लेंगे। उसके बाद उसमें दो टमाटर कट करके डाल देंगे। टमाटर को भी उसी के साथ कुक कर लेंगे। अभी उसे ठंडा होने देंगे और उसके बाद मिक्सी में पीस लेंगे। उसके बाद एक कढ़ाई में तीन से चार बड़े चम्मच तेल डालकर उसे गर्म होने देंगे और उसके बाद उसमें मैरिनेटेड chicken के पीसेस एक एक करके डाल देंगे। chicken के पीसेस डालने के बाद जो मसाला बचेगा उसको हम बाद में यूज़ कर लेंगे। अभी chicken को हाई फ्लेम पे अच्छी तरह से फ्राई होने देंगे। थोड़ी देर बाद गैस की फ्लेम मीडियम कर लेंगे और chicken को कवर करके 10 से 12 मिनट के लिए कुक करेंगे। तो अभी आप देख सकते हैं chicken अच्छी तरह से कुक हो चुका है और दही का सारा पानी भी ड्राई हो चुका है, ये देखिए। तो अभी हम उसमें जो मैरिनेशन का मसाला बच गया था वो डाल देंगे। उसके बाद उसमें जो हमने टमाटर, प्याज और काजू की पेस्ट बना के रखी थी वो डाल देंगे और उसे chicken के साथ अच्छी तरह से भून लेंगे। इस पॉइंट पे अगर आपको chicken थोड़ा सा भी कच्चा लगे तो आप उसमें थोड़ा सा पानी ऐड करके उसे कुक कर लीजिएगा। तो अभी हमने ग्रेवी को अच्छी तरह से chicken के साथ भून लिया है। तो अभी उसमें पानी ऐड कर देंगे। आपको जितनी ग्रेवी पतली चाहिए उतना आप उसमें पानी डाल सकते हैं और बस उसे पाँच से सात मिनट के लिए कुक करेंगे और उसके बाद गैस की फ्लेम ऑफ कर देंगे।
तो हमारा simple and easy chicken changezi बनके तैयार है। बहुत ही आसान तरीके से ये डिश बनके तैयार होती है और खाने में भी ये बहुत ही टेस्टी लगती है। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा। तो अभी सुपर टेस्टी चिकन चंगेजी को डिश आउट कर लेंगे। I hope आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी होगी। रेसिपी अच्छी लगी है तो उसे लाइक करके चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा और अपने फैमिली और फ्रेंड्स में मेरे वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी है।